इंसान जितना बड़ा नजर आता है बड़ी बड़ी बातों में, कास उतना ही नेक होता अपनी नियत और इरादों में, हम जिन्हें अपना समझकर सब बोल जाते हैं, पता नहीं क्यों वही हमें अकेला छोड़ जाते हैं, ये ही तो है खासियत जिंदगी की, कर्ज वो भी जिन्दगी गुजरने लगी है, अब तो किस्तों पर, ये कुछ ग्राम का मोबाइल भारी पड़ गया है रिस्तों पर, माफी मांगने से कभी ये सावित नहीं होता, कि हम गलत और वो सही है, माफी का असली मतलब है कि हम में रिस्ते निवाने की काविलियत उनसे ज्यादा है, तारीफ किये बिना कोई खुश होता नहीं, और जूट बोले बिना किसी की तारीफ होती नहीं, वो करीब ही ना आये तो इजहार क्या करते, खुद बने निसाना तो सिगार क्या करते, मड पर खुली रखी आखे, इससे ज्यादा किसी का इंतजार क्या करते, बिमारी खरगोष की तरह आती है, और कछुए की तरह जाती है, जबकि पैसा कछुए की तरह आता है और खरगोष की तरह जाता है, लोगों का क्या है, वो तो कुछ भी बोल कर निकल जाते हैं, जब हाला साथ बदलते हैं तो लोगों के बोल भी बदल जाते हैं। मुछ लोग आासूओं की तरह होते हैं पता ही नहीं चलता साथ दे रहे हैं या साथ छोड रहे हैं। अधिक दूर देखने के चाहत में बहुत कुछ पास से गुजर जाता है। लोगों को भरपूर सम्मांग दीजिये इसलिए नहीं कि ये उनका अधिकार है बलकि इसलिए कि आप में संसकार है लोग कहते हैं कि किसी के चले जाने से जिन्दगी अधूरी नहीं होती मगर ये भी सच है कि लाखों मिल जाने से उस सक्स की कमी पूरी नहीं होती पेट में गया जार सिर्फ एक व्यक्ति को मारता है और कान में गया जार सैकरो रिस्तो को मारता है पडिंदे सुक्र गुजार है पतजर के वी साथ इनके कहां से लाते अगर हमेशा भार ही रहती इनसान के खामोशी को समझना सीखो बातों को नहीं क्योंकि एक बात के तो हजारों मतलब होते हैं जब इनसान नए लोगों से मिलता है तो पुढाने लोगों को भूल जाता है लेकिन जब नया इनसान दिल दुखाता है तो याद पुढाने ही आते हैं अक्सर गलत इनसान पे भरोजा करने के बाद ही सही इनसान को पाचानने की समझ आती है जब किसी का दोगला चेहडा सामने आता है ना सच मुझ तब उस पर नहीं अपने आप पर गुस्सा आता है जिंदगी को कभी तो खुला छोड़ दो क्योंकि बहूत संभाल कर रखी चीज वक्त पर नहीं मिलती जिंदगी हमें कई बेहतरीन दोस्त दे सकती है लेकिन सच्चे दोस्त हमें बेहतरीन जिंदगी दे सकते हैं एक साथ चार कंधे देखकर मुर्दे के मन में एक विचार आया एक ही काफी था अगर जीते जी सहारा मिला होता जीना है तो उस दीपक की तरह जियो जो बादसाह के महल में भी उतनी ही रोशनी देता है जितनी किसी गरीब की जोपड़ी में कहीं जिद पूरी कहीं जरूरत भ पत्नी मकान तक समाज समसान तक उत्र अगनी दान तक और केवल आपके कर्म भगवान तक गलत होकर खुद को सही सावित करना उतना मुश्किल नहीं जितना सही होकर खुद को सही सावित करना एक वक्त था जब घर में उजाला करने के लिए दिया जराते थे अब दिया कुछ है मुझको भी तीर की तरह मगर खामोस रहता हूं मैं अपनी तकदीर की तरह छोटी छोटी खुशियां ही तो जीने का सहारा बनती है ख्वाहिशो का क्या है वो तो पलपल बदलती है प्रेम से रहो दोस्तो जरा जरा सी बात पर रूठा नहीं करते हैं बत्ते वही सुन्दर दिखते हैं जो साक से तूटा नहीं करते हैं समझदार एक मैं हूँ बाकी सब नादान बस इसी बढम में घूम रहा आजकल हर इंसान रात नहीं होगी तो सुबह का मात तो ही नहीं होगा दुख के बादल नहीं आएंगे तो सुख का अनुभव ही नहीं होगा तुमसे बिछड़े तो मालूम हुआ कि मौत भी कोई चीज है जिन्दगी तो वो थी जो हम तेरी महफिल में गुजाराएं दड़िया बनकर किसी को डुआना बहुत आसान है मगर जड़िया बनकर किसी को बचाए तो कोई बात है कास आपकी सूरत इतनी प्यारी ना होती कास आपसे मुलाकात हमारी ना होती सपनों में ही देख लेते हम आपको तो आज मिलने की इतनी बेकडारी ना होती गलत फाहमी का एक पल इतना जहरीला होता है जो प्यार भड़े सौलम हो को एक पल में भुला देता है अहंकार दिखा कर किसी रिष्टे को तोरने से बहतर है कि मापी मांग कर रिष्टे को दिल से निवाया जाए तु दूर है मुझसे और पास भी है तेरे कमी का एहसास भी है दोस्त हमारे लाखो है इस जहां में पर तु प्यारा भी है और खास भी है हर बात पर तुम्हारी जो जूटी वाह वाह करेंगे देख लेना एक दिन वही तुम्हें तबाह करेंगे मौका देने वालों को धोखा और धोखा देने वालों को मौका कभी भी नहीं देना चाहिए